दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कोल इंडिया स्टॉक के बारे में। तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट की मैं बात करता हूं, शानदार तेज़ी देखने को मिली, करीबन 5% का एक अपमूव स्टॉक ने बनाकर दिखाया। थ्री सिक्सटी नाइन रुपीज़ पर क्लोजिंग स्टॉक ने बनाकर दिखाई। वहीं वन डे चार्ट की अगर मैं बात करता हूं, यहां पर एक ग्रीन बुलिश कैंडल हमें देखने को मिली है। देखिए, अगर यही तेज़ी कंटिन्यू रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में जो टारगेट स्टॉक अचीव करेगा वो है थ्री सेवेंटी फाइव, फोर हंड्रेड रुपीज़ तक के लेवल्स भी जल्द ही कोल इंडिया अचीव कर सकता है। तो इन लेवल्स पर अगर आप बाइंग करके चलना चाहते हैं तो बाइंग का मौका स्टॉक बना रहा है, बिल्कुल ऐड करके चल सकते हैं। नीचे की तरफ सपोर्ट लगाना है तीन सौ पच्चीस रुपये का, इस सपोर्ट का पूरा ध्यान रखना है। पहले से ही आपके पोर्टफोलियो में स्टॉक शामिल है, कंटिन्यू होल्ड रखें। तो यही स्ट्रेटजी आपको अपनानी है कोल इंडिया में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।